हेलो फ्रेंड, पिछले वीडियो में मैं इस पीसी को बिल्ड करके आपको दिखाया था। तो इस पीसी को हमने किस तरह से बिल्ड किया, अगर आप पहले वाला वीडियो नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में जाके ये वीडियो आप देख सकते हैं। तो पीसी को देख सकते हैं किस तरह से मैंने इसको परचेस किया और सारे पार्ट्स को मैंने एक साथ असेंबल किया। तो चलिए इसके बाद मैं इसको ओ एस installation करता हूँ। तो पहले से मैं bootable pendrive भी बना चुका हूँ। तो किस तरह से मैंने bootable pendrive बनाया वो भी आप जाके डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक से वीडियो को देख सकते हैं। तो आपको सबसे पहले वो इस installation करने से पहले आपका पीसी का पूरा पावर ऑफ रहना चाहिए और पेन ड्राइव को इंसर्ट करने के बाद आपको पावर ऑन करना है। और पावर ऑन करने के तुरंत आप देख सकते हैं यहाँ पे पॉपअप मेनू आ रहा है। तो आने के बाद हमारा जितना भी नेसेसरी सेटअप है, अगर आप पेन ड्राइव को सही से बूट किए होंगे तो ऑटोमेटिकली इसी तरीके से आपका सेटअप का प्रोसेस आ जाएगा और आपको सिर्फ कुछ नहीं करना है, बस एंटर की प्रेस करना है। और चलिए हम इसको एंटर पी एंटर प्रेस करते हैं और एंटर प्रेस करने से तुरंत ही आपका जो पेन ड्राइव है उस पेन ड्राइव से आप पीसी को बूट करने के लिए ऑप्शन आएगा और उसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक करके सेटअप स्टार्टिंग पे क्लिक करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रोडक्ट की के लिए मांग रहा है, तो मैं फ़िलहाल इसको विदाउट प्रोडक्ट की सेटअप करने वाला हूँ, तो इसको हम स्किप कर देते हैं। तो आप यहाँ पे आपके हिसाब से आप कोई भी एक वर्जन इंस्टॉल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे विंडोज़ 11 प्रो को इंस्टॉल कर रहा हूँ और यहाँ पे कस्टम सेटअप पे जा रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए आप दो ड्राइव आपको यहाँ पे मिल जाएगा, तो ड्राइव ज़ीरो और ड्राइव वन, या फिर ड्राइव ज़ीरो आपका जो एक्सटर्नल साटा एस एस डी है उसको शो होगा और ड्राइव वन आपका जो एन वी एम ई है वो शो होगा। तो मैं यहाँ पे एन वी एम ई में हमारा ओ एस installation कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं ड्राइव वन को सिलेक्ट कर रहा हूँ और इसको पहचानने का आसान तरीका आप इसका जो स्टोरेज है स्टोरेज से आप इसको पहचान सकते हैं। तो आप देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे दोनों ड्राइव को फॉर्मेट करके ड्राइव वन में मैं अपना ओ एस installation करूँगा, तो उसको मैं फॉर्मेट करके मैं यहाँ पे ड्राइव इंस्टॉल मतलब एलोकेट कर रहा हूँ। तो देख सकते हो ड्राइव वन में हमारा पार्टीशन वन टू थ्री यहाँ पे आ रहा है और हमारा जो दूसरा ड्राइव है उसको मैं उसको भी मैं यहाँ से फॉर्मेट कर लेता हूँ ताकि हमारा दोनों ड्राइव अच्छे से बन जाए। तो हो जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं पार्टीशन जिस तरह से शो हो रहा है, तो जितना भी अनएलोकेटेड साइज है मैं इसको ले लेता हूँ, नहीं तो हमें बाद में प्रॉब्लम हो सकता है या तो ड्राइव शो नहीं होगा। तो आप यहाँ पे फॉर्मेट कर लीजिए। तो मेरे केसेस में मैं इसको फॉर्मेट करना भूल गया, तो बाद में हमारा ड्राइव शो नहीं हो रहा था, बाद में मैं इसको दूसरे तरीके से लाया, तो किस तरह से लाया वो भी मैं आपको दिखाऊँगा। सारे नेसेसरी ड्राइव बनाने के बाद मैं क्या करता हूँ, तो इसमें डायरेक्टली ओएस इंस्टॉल करता हूँ। तो यहाँ पर ड्राइव ज़ीरो में जो पार्टीशन थ्री है उसके हिसाब से मैं इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ और बाकी जो सौ एम बी का आपका पार्टीशन बनेगा वो रिजर्व फाइल रहता है कंप्यूटर के तरफ से। तो चलिए मैं इसको ड्राइव थ्री में इंस्टॉल करता हूँ, मतलब ड्राइव वन के पार्टीशन थ्री में। तो इसमें आप देख सकते हैं इसका जो साइज़ है वो यहाँ पे आपको शो होगा। तो मैं इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ। तो चलिए इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद मैं इसको डायरेक्टली नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। आप चाहे तो इसको फॉर्मेट भी कर फॉर्मेट कर लीजिए और नहीं तो कर कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए इसके बाद ये सेटअप अपने आप स्टार्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसमें कुछ टाइम लग सकता है फ्रेंड। तो इस वीडियो के रिगार्डिंग अगर आपका कोई क्वायरीज हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं, तो मैं आपको हेल्प करने की कोशिश करेंगे। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ ताकि आपका टाइम सेविंग हो जाए। तो हमारा सेटअप लगभग कंप्लीट हो चुका है फ्रेंड। तो हंड्रेड परसेंट जब हो जाएगा तो आपको क्या करना है, तो सेटअप कंप्लीट होने के बाद आपको कंप्यूटर से पेन ड्राइव को रिमूव कर देना है, नहीं तो दोबारा से वही सेटअप स्टार्ट हो जाएगा। तो फिलहाल मैं पेन ड्राइव को देखिए आप यहाँ से देख सकते हैं, मैं इसको पेन ड्राइव को निकाल लिया और ऑटोमेटिक जब बूट होगा तो हमारा जो हार्ड ड्राइव है या तो N V M S S D है उससे डायरेक्टली बूट होगा, क्योंकि हमारा बूट ड्राइव ऑटोमेटिकली वही सेट है, नहीं तो आप भी सेट कर लीजिए। तो आप देख सकते हैं हमारा जो सेटअप है वो स्टार्टिंग हो रहा है। तो यहाँ पे देख आपको शो होगा गेटिंग रेडी। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा स्किप कर देता हूँ, इसमें आपको लगभग टेन मिनट का टाइम लग सकता है फ्रेंड। तो चलिए आप देख सकते हैं हमारा सेटअप बिल्कुल रेडी हो चुका। तो चलिए हम अपने हिसाब से अपना कंट्री सिलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे मैं इंडिया से हूँ तो मैं अपना कंट्री सिलेक्ट कर लेता हूँ और आपका जो कीबोर्ड लेआउट है तो मैं इंग्लिश इंडिया कर रहा हूँ और इसका मैं अनदर अगर कीबोर्ड लेआउट मैं इसको स्किप कर रहा हूँ और लिमिटेड सेटअप में मैं इसको सेटअप करूँगा, नहीं तो हमारा जो ड्राइव अकाउंट बहुत कुछ मांग सकता है। तो आपका जो नेम है आप इसको दे के एंटर नेक्स्ट कर दीजिए। तो यहाँ पे गेटिंग रेडी के नाम का एक ऑप्शन आ रहा है। तो देखिए फ्यू मिनट लगेगा, इस तरह का एक पॉपअप आ रहा है। तो इसी तरीके से आप पूरा प्रोसेस धीरे धीरे करते रहिए, तो आगे जाके आपको कोई भी प्रॉब्लम हो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं, मैं आपको हेल्प करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए इसके बाद हम क्या करते हैं, मैं यहाँ से अपना जो दिस पीसी का ड्राइव है मैं इसको ले आता हूँ। तो उसके लिए आप देख सकते हैं मैं प्रॉपर्टीज़ पे जाता हूँ और प्रॉपर्टीज़ पे जाने के बाद थीम पे चले जाइए और यहाँ पे डेस्कटॉप आइकन सेटिंग में जाके मार्क दिस कंप्यूटर को ओपन कर दीजिए। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे दिस पीसी आ चुका है। तो चलिए हमारा ड्राइव देख लेते हैं सही है कि नहीं है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो कंप्यूटर है उसका जो स्टेटस है एट जी बी का रैम मैंने यहाँ पे इंस्टॉल किया और विंडोज़ इलेवन प्रो का सॉफ्टवेयर यहाँ पे इंस्टॉल है। तो आप देख सकते हैं हमारा ड्राइव, हमारा जो कंप्यूटर है बिल्कुल रेडी हो चुका है फ्रेंड। इस कंप्यूटर का मैंने शुरू से लेकर लास्ट तक किस तरह से इसको बिल्ड किया और ओ एस इंस्टॉल किया मैं आपको इसमें दिखाया। और मैं एक चीज़ बताया था कि हमारा ड्राइव फॉर्मेट करना भूल गया था, तो इसी वजह से हमारा प्रॉपर शो नहीं हो रहा था। तो चलिए आपको दिस पीसी में राइट क्लिक करके आपको मैनेज पे जाना है और डिस्क मैनेजमेंट में जाके आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारा डिस्क ज़ीरो है तो इसको मैं यहाँ पे फॉर्मेट करके डिफ़ॉल्ट कर रहा हूँ, देखते हैं आता है कि नहीं आता है। तो ये फिर देखिए ये दोनों ड्राइव को मैंने फॉर्मेट कर दिया क्योंकि हमारा शो नहीं हो रहा था, क्योंकि मैंने सेटअप के टाइम में मैं इसको फॉर्मेट करना भूल गया, तो फिर से फिर भी यहाँ पे नहीं हो रहा है फ्रेंड। तो चलिए मतलब इसका जो ड्राइव लेटर है तो आप देख सकते हैं लोकल डिस्क सी है यहाँ पे शो हो रहा है, मतलब हमारा जो अलग दूसरा जो ड्राइव है उसका जो ड्राइव लेटर है मैंने इसको सेट करना भूल गया था। तो चलिए मैंने इस पे जाते हैं और डिस्क मैनेज में जाने के बाद जो जो हमारा जो अलग सा वॉल्यूम है तो इस तरह से मैं इसको वॉल्यूम चेंज वॉल्यूम देके आपका जो ड्राइव लेटर है तो यहाँ पे मैं इसको डी कर देता हूँ। ऑटोमेटिकली आप देख सकते हैं राइट साइड कॉर्नर में आ गया है। और इसके बाद मैं इसको ई कर देता हूँ। तो ई करने के बाद आप देख सकते हैं हमारा दोनों ड्राइव यहाँ पे आ रहा है। तो चलिए इस बार चेक करते हैं कि हमारा ड्राइव आ के, देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो ड्राइव है दोनों ड्राइव यहाँ पे आ चुका है फ्रेंड। तो फ्रेंड आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया। तो पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। और आगे भी इस तरह से वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। तो मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।